हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ मैं हूँ आपकी हिंदी व्याकरण की टीचर और हम पढ़ रहे हैं बच्चों व्याकरण आज हम पढ़ेंगे पार्ट नंबर चौधा जिसका नाम है मुहावरे यानि इडियम्स चलिए पार्ट नंबर चौधा पढ़ना यानि मुहावरे शुरू करते हैं मुहावरा शब्दों का सम्हू होता है मुहावरों के प्रियोग से भाशा सुन्दर हो जाती है मुहावरे अपना अलग अर्थ बताते है मुहावरे कम शब्दों से बहुत कुछ प्रकट कर देते है इस प्रकार वे शब्द सम्हू जिनका प्रियोग किसी विशेश अर्थ में होता है मुहावरे कहलाते है चलिए बच्चों यहां मुहावरे दिये गए और उनका अर्थ हम देखते हैं हाथ बटाना, सहता करना, वाक्य प्रियोग इसका हमें अपने अभिवाब को वे मित्रों का हाथ बटाना चाहिए फूला ना समाना, बहुत खुश होना वाक्य प्रियोग अमित कक्षा में प्रथम इस्थान प्राप्ट करके फूला ना समा रहा है आईए कुछ अन्य मुहावरों के अर्थवे वाक्य प्रियोग जाने मुहावरे अर्थ और उनके वाक्य प्रियोग चलिए देखते हैं अन्धे की लाठी यानि एक मत्र सहारा वाक्य प्रियोग मानव अपने बुड़े दादाजी के लिए अन्धे की लाठी है आखो का तारा यानि बहुत प्यारा इसका वाक्य प्रियोग रवी अपनी मा की आखो का तारा है घी के दिये जलाना यानि खुश्य मनाना वक्के प्रियोग राम के अयोध्या लोटने पर सभी नगरवासियों ने घी के दिये जलाए हाथ मलना यानि पश्टाना वक्के प्रियोग इसका काम बिगर जाने पर हाथ मलने से कोई लाब नहीं होता कान भरना यानि चुगली करना वाक्य प्रियोग सचिन कार्थिक के खिलाव सबके कान भरता रहता है कानों पर जूना रेंगना यानि ध्यान न देना वाक्य प्रियोग सभी लोग नीरज को बहुत समझाते हैं पर उसके कानों पर जून तक नहीं रेंटी नोदो ग्यारा होना यानि भाग जाना वाक्य प्रियोग बिल्ली को देखते ही चूहा नोदो ग्यारा हो गया पेट में चूहे कूदना यानि बहुत भूख लगना वाक्य प्रियोग थोड़ी देर खेलने के बाद हर्ष के पेट में चूहे कूदने लगे काट बांदना यानि याद रखना वाक्य प्रियोग हमें बुजुर्गों की बताई बातों को काट बांद लेना चाहिए कड़े मुर्दे उखारना यानि बीती बातों को फिर से याद रणा वाक्य प्रियोग सुमित और आयुश मित्र हैं लेकिन तोनों कड़े मुर्दे उखाड़कर आपस में लड़ते रहते हैं अंगूठा दिखाना, समय पढ़ने पर काम ना आना वाक्य प्रियोग, नीरज जीवन भर मुझसे अपने काम पूरे कराता रहा और मेरी बारी आने पर उसने मुझे अंगूठा दिखा दिया आँख दिखाना, यानी गुसा करना वाक्य प्रियोग, कुछ लोग गलती करके भी आँखे दिखाते हैं आँख चुराना, यानी कत्राना वाक्य प्रियोग, उधार ना चुका पाने के कारण रोहित सबसे आँखे चुरा रहा है नमक मिर्च लगाना, यानी बढ़ा चड़ा कर बताना वाक्य प्रियोग, तुशार सबकी बातों को नमक मिर्च लगा कर बताता है जी चुराना, यानी परिश्रम से बचना पक्के प्रियों आलसी लोग हर काम से जी चुराते हैं चलिए बच्चो आज हमने पड़े मुहावरेगे अभ्यास दिया गया है आप खुद करिएगा ये पार्थ यहीं समाप्त होता है अब हम मिलेंगे आपसे अगली कक्षा में अप्रक्तिली बाइ बच्चो